Hello students, ionic framework में जो प्रोजेक्ट कर रहे थे उसका पार्ट फोर है। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। कंट्रोल डॉट जे के अंदर हम कोड कर रहे थे। याद होगा प्रीवियस वीडियो में हमने एक कमेंट पास किया था store contact in localStorage. Generally जब आप पासवर्ड यहाँ पे इनपुट करते हो ऐसे और एक्सेस करते हो और फिर यहाँ क्लिक करते हो तो यहाँ आप कॉन्टैक्ट नंबर इनपुट करते हो तो सेव पे क्लिक करते ही ऑटोमेटिक सेव हो जाता है localStorage के अंदर। तो यही सेव होने की कोडिंग इसके नीचे आपका डिफाइंड है। हमने localStorage में सेट आइटम मेथड को पास किया था और कॉन्टैक्ट नाम के की के अंदर हमने कॉन्टैक्ट के डिटेल्स को स्टोर किया था। लेकिन जिस तरीका से हम स्टोर करें उस तरीका से सिर्फ एक ही नंबर स्टोर हो पाएगा। जैसे मैं राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट में जाता हूँ और एप्लीकेशन पे क्लिक करता हूँ, देखिए रवि नाम से कॉन्टैक्ट स्टोर हुआ। अब अगर मैं अगला कॉन्टैक्ट स्टोर करूँ तो देखिएगा क्या प्रॉब्लम आएगा। मैं फिर वापस यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ नाम चेंज कर देता हूँ, नंबर चेंज कर देता हूँ और यहाँ क्लिक करता हूँ। वापस चलिए ज़रा इंस्पेक्ट में और एप्लीकेशन पे क्लिक कीजिए। ज़रा देखिए जो रवि नाम से कॉन्टैक्ट था वो रिमूव हो गया और नया कॉन्टैक्ट आ गया। हमें कुछ ऐसा करना होगा जिससे पिछला कॉन्टैक्ट भी रह जाए और अगला कॉन्टैक्ट भी स्टोर हो जाए। तो जावास्क्रिप्ट में आपको एक चैप्टर पढ़ाया गया था एरे। जनरली एरे के शब्दों में अगर हम ऑब्जेक्ट को प्रिपेयर करें तो हम चाहे तो एक से ज़्यादा कॉन्टैक्ट स्टोर कर सकते हैं। अब जैसे देखिए ये जो आप सिंबल देखते हो बिग ब्रैकेट का, ये एरे की पहचान है। अब अगर मैं यहाँ पे स्टोर करूँ नेम और नेम में ऐसे मैं असाइन कर दूँ सौरभ, तो ईजिली मैं जीरो इंडेक्सिंग नंबर से इसे एक्सेस कर पाऊँगा। फिर मैं यहाँ पे अगर डिफाइन कर देता हूँ इस प्रकार से रवि, तो वन इंडेक्सिंग नंबर से इसे एक्सेस कर पाऊँगा। और अगर मैं यहाँ डिफाइन करता हूँ नेम इक्वल्स रंजन, तो फिर मैं टू इंडेक्सिंग नंबर से इसे एक्सेस कर पाऊँगा। ज़रा कोड में आ जाइए और जो स्टोर करने का तरीका है उसे थोड़ा सा चेंज कीजिए। जैसे देखिए मैंने यहाँ पे बिग ब्रैकेट के अंदर कर्ली ब्रैकेट वाले सिंटेक्स को रखा, इसका मतलब हमने ऑब्जेक्ट को एरे के अंदर रख दिया। तो जनरली जावास्क्रिप्ट में क्या होता है कि जब आप एरे प्रिपेयर करते हो तो जो पहला डेटा आपका होता है वो जीरो से एक्सेस होता है, दूसरा डेटा वन से और तीसरा डेटा टू से, यानी कि जीरो वन टू। ओके, तो गौर से देखिए ये जो एरे है आपका, इसमें पहला डेटा सिर्फ असाइंड है। इसका मतलब अगर इसे एक्सेस करना होगा फ्यूचर में तो जीरो से एक्सेस कर सकते हैं। एक्सेस करना होगा तो ऐसे डिफाइन करेंगे ऑब्जेक्ट ज़ीरो, तो ऑटोमेटिक एक्सेस हो जाएगा वो डेटा, क्योंकि देखिए वेरिएबल के रूप में ऑब्जेक्ट प्रिपेयर हुआ और ऑब्जेक्ट के माध्यम से जीरो इंडेक्सिंग नंबर एक्सेस करेंगे तो ये डेटा हमें मिल जाएगा। वैसे ही अगर मैं कॉमा देकर दूसरा डेटा ऐसे डिक्लेयर कर दूँ और ये दूसरा डेटा एक्सेस करना है तो यहाँ पे मैं इंडेक्सिंग नंबर पास करूँगा वन। ओके, वैसे मैं कोड करता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। पहले तो चेंज कर लीजिए, यानी कि करली ब्रैकेट को के बाहर आप ऐसा सिंबल दे दो। अब यहाँ पे कंडीशन चेक कीजिए, इसके अनुसार हम पता करेंगे कि क्या localStorage में पहले से कॉन्टैक्ट नाम का की मौजूद है। तो ये चेक करने के लिए आप localStorage में गेट आइटम को पास करो ऐसे, क्योंकि गेट आइटम के माध्यम से जब आप किसी की का डेटा निकालोगे तो अगर डेटा होगा तो कॉन्टैक्ट की का डेटा देगा, लेकिन अगर की हुआ ही नहीं तो उस केस में ये आपको नल रिटर्न करेगा। तो यहाँ देखिए नल के साथ मैं कंपैरिजन करता हूँ, यानी कि क्या इस की ने नल रिटर्न किया, इसका मतलब ये की नहीं है। अगर नल रिटर्न करता है तो उस केस में गौर से देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक का कोड, यानी कि ये जो कोड आप देख रहे हो वेरिएबल से लेकर localStorage तक, ये तभी चलेगा जब localStorage में कॉन्टैक्ट नाम का की नहीं होगा। लेकिन इन केस अगर कॉन्टैक्ट नाम का की है तो उस केस में क्या होना चाहिए, उसकी कोडिंग एल्स के अंदर करेंगे। तो ज़रा गौर से देखिए, यहाँ पे टेस्टिंग करने के लिए मैं डिफाइन कर देता हूँ एल्स के अंदर अलर्ट। तो अगर कोई भी कॉन्टैक्ट हुआ तो अलर्ट एग्जीक्यूट करेगा, अगर एक भी कॉन्टैक्ट नहीं हुआ तो उस केस में ये कॉन्टैक्ट स्टोर होगा। ज़रा टेस्टिंग कीजिए, यहाँ पे लॉगिन कर लीजिए ऐसे, फिर यहाँ क्लिक कीजिए, बिना कुछ टाइप किए हुए यहाँ क्लिक कर दीजिए। देखिए अलर्ट एग्जीक्यूट किया, इसका मतलब पहले से कोई कॉन्टैक्ट अवेलेबल है। तो एप्लीकेशन में जाइए, गौर से देखिए इस तरह से कॉन्टैक्ट स्टोर्ड है, लेकिन हमें कैसे स्टोर करना है, हमें ऐसे स्टोर करना है। इसीलिए हम क्या करेंगे, कुछ ऐसा करेंगे जिसकी वजह से ये कोड चले। तो ऐसा करने के लिए तो हम उस की को डिलीट कर देंगे तो ऑटोमेटिक ये सारा कोड चल जाएगा। तो देखिए ये जो आपका कॉन्टैक्ट नाम का की है इसको सेलेक्ट करके यहाँ से डिलीट कर दीजिए। अब अगर आप यहाँ पे पेज को सेव करते हो और यहाँ पे आप रन करने का कोशिश करते हो, जैसे देखिए अब मैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट की डिटेल्स को ऐसे इनपुट कर देता हूँ और फिर यहाँ क्लिक करता हूँ। राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट में जाइए और एप्लीकेशन पे क्लिक कीजिए। देखिए गौर से कॉन्टैक्ट नाम का की क्रिएट हुआ और इस बार डेटा कैसे स्टोर हुआ एरे के फॉर्म में, और फिर उस एरे के अंदर एक ऑब्जेक्ट है जिसमें नेम प्रॉपर्टी है और नंबर प्रॉपर्टी है। अब एल्स के अंदर कोडिंग करेंगे, लेकिन उससे पहले एटलीस्ट WAP Institute की ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट कीजिए। इस तरह का हर वीडियो प्रोजेक्ट के पैटर्न पे पढ़ना चाहते हैं तो software engineering कोर्स में ज़रूर इनरोल कीजिए। मंथली इंस्टॉलमेंट पे आप पढ़ सकते हो। इसमें ज़रूरत की सारी वो चीज़ें आपको पढ़ाई जाती है जो एक सॉफ्टवेयर डेवलपर को आनी चाहिए। Website, application, software, cyber security, software testing, cloud computing, ये सारी चीज़ें आप इसके अंदर सीखोगे। बेहतर जानकारी के लिए एग्जीक्यूटिव को कॉल कीजिए, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे देंगे।
अगर पहले से कॉन्टैक्ट नाम का की होगा तो सबसे पहले उस कॉन्टैक्ट को निकालेंगे। तो कॉन्टैक्ट को निकालने के लिए स्टोर्ड डेटा के नाम का वेरिएबल क्रिएट कीजिए और localStorage में गेट आइटम को पास करेंगे और फिर यहाँ पे कॉन्टैक्ट की को डिफाइन कर देंगे। तो क्या होगा, कॉन्टैक्ट की का सारा डेटा रीड होकर इसमें चला आएगा। अब इसको सही से टेस्ट करने के लिए कंसोल डॉट लॉग के अंदर इस वेरिएबल को आप ऐसे पास करो, स्टोर्ड अंडरस्कोर डेटा वेरिएबल को सेव कीजिए और वापस यहाँ पे पासवर्ड को इनपुट करके एक्सेस पे क्लिक कीजिए। फिर यहाँ क्लिक करेंगे और कॉन्टैक्ट का डिटेल्स फिल नहीं करेंगे, डायरेक्ट इस पर क्लिक कर देंगे। अब राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट में आइए और कंसोल पे क्लिक कीजिए। देखिए डेटा निकल गया, लेकिन ये डेटा एरे के फॉर्म में चाहिए। याद रखिए जब भी आप जेसन स्ट्रिंगिफाई से किसी डेटा को कन्वर्ट करते हो ऐसे, तो वो जेसन स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो जाता है। आप चाहते हो वो पहले जैसा फॉर्म में आ जाए, तो उसके लिए आप यहाँ पे जेसन डॉट पार्स मेथड का इस्तेमाल करोगे। तो ऐसा करने से डेटा जिस तरह से पहले प्रिपेयर हमने किया होगा स्टोर करने से पहले, जैसे देखिए स्टोर करने से पहले हमने एरे के रूप में डेटा प्रिपेयर किया था, तो आप चाहते हो कि जो डेटा निकला वो फिर से एरे का रूप ले ले, तो जेसन डॉट पार्स मेथड का इस्तेमाल करेंगे और इसके अंदर स्टोर्ड डेटा को पास कर देंगे। ओके, यहाँ वेरिएबल प्रिपेयर कर लीजिए, वेरिएबल का नाम डिफाइन कर दीजिए डेटा। अगर आपको टेस्ट करना है कि एरे के रूप में डेटा कन्वर्ट हुआ या नहीं, तो आप डेटा को पास कर दो कंसोल डॉट लॉग के अंदर। यहाँ से लॉगिन कीजिए ऐसे और फिर यहाँ क्लिक कीजिए और सेव के आइकन पे क्लिक कीजिए। फिर इंस्पेक्ट में जाकर कंसोल पे क्लिक कीजिए। देखिए जब भी डेटा एरे के फॉर्म में आएगा तो ऐसा एक्सपेंड करने वाला ऑप्शन आपको कंसोल के अंदर दिखेगा। आप इस पर क्लिक करो, देखिए इंडेक्सिंग नंबर दिखा जीरो, यानी कि हम इस एरे के जीरो के माध्यम से इस डेटा को एक्सेस कर पाएंगे। तो यहाँ एल्स के अंदर हमें डिफाइन करना है कि अगर पहले से कोई कॉन्टैक्ट मौजूद है तो वो रह जाए और उसके साथ नया कॉन्टैक्ट स्टोर हो जाए। ओके, तो ऐसा करने के लिए हम पहले डेटा निकालकर एरे में कन्वर्ट करके इस वेरिएबल में रखेंगे। अब जो भी आपको स्टोर करना है उसका एक ऑब्जेक्ट प्रिपेयर कीजिए। तो ये जो ऑब्जेक्ट आप प्रिपेयर करोगे वो इस तरह से होगा। इसमें पहला प्रॉपर्टी डिफाइन कर दीजिए नेम, और इसमें कॉन्टैक्ट अंडरस्कोर नेम वाले वेरिएबल को ऐसे डिक्लेयर कर दीजिए। अगला प्रॉपर्टी डिफाइन कीजिए नंबर, और फिर इसमें कॉन्टैक्ट अंडरस्कोर नंबर वाले प्रॉपर्टी को, यानी कि कॉन्टैक्ट अंडरस्कोर एन ओ वाला जो प्रॉपर्टी होगा उसको असाइन कर देंगे। अब इस रिकॉर्ड को इस एरे में सेट करेंगे, क्योंकि इस एरे में पिछला डेटा है और नया डेटा ये है, तो हम जो अब डेटा सेव करेंगे उसमें पिछला डेटा भी होगा, नया वाला डेटा भी होगा। इसीलिए जो आपका पिछला डेटा है वो एक एरे है, यानी कि ये जो डेटा है वो एक एरे है आप इसमें पुश मेथड को पास करो। पुश मेथड पास करने का मतलब है कि एरे में नया डेटा इंसर्ट करना। तो यहाँ पे आप ऑब्जेक्ट को ऐसे डिफाइन करो तो क्या होगा, डेटा एरे में पहले से जो कॉन्टैक्ट आया था वो वैसे ही रह जाएगा और नया कॉन्टैक्ट इस ऑब्जेक्ट के माध्यम से डेटा एरे में चला जाएगा। अब इसी डेटा को स्टोर करेंगे हम localStorage के अंदर, लेकिन स्टोर तभी होगा जब इसे स्ट्रिंग में आप कन्वर्ट करो, क्योंकि कोई भी एरे डायरेक्ट आप localStorage में स्टोर नहीं कर सकते। उसे आपको उसे आपको जेसन स्ट्रिंगिफाई के माध्यम से जेसन स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना होगा। तो देखिए ज़रा, मैं यहाँ पे वेरिएबल प्रिपेयर कर लेता हूँ स्टोर के नाम से और जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई मेथड का इस्तेमाल करता हूँ और इसमें डेटा एरे को पास कर देता हूँ। तो ऑटोमेटिक जो डेटा एरे होगा वो जेसन स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसे स्टोर करेंगे localStorage के अंदर। तो localStorage dot set item method को पास कीजिए, की का नाम डिफाइन कर देंगे कॉन्टैक्ट और इसमें स्टोर कर देंगे स्टोर वाले वेरिएबल के डेटा को। ओके, ज़रा टेस्टिंग कीजिए। यहाँ पे मैं कॉन्टैक्ट के डिटेल्स को फीड कर देता हूँ। देखिए स्टोर हो गया होगा। एक और कॉन्टैक्ट को मैं स्टोर कर देता हूँ, जैसे मैंने कॉन्टैक्ट का नाम डिफाइन कर दिया राम, और फिर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। तो राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट में चलिए और यहाँ क्लिक कीजिए एप्लीकेशन पे। देखिए ज़रा गौर से, जो आपका कॉन्टैक्ट की है उसके अंदर तीन अलग अलग कॉन्टैक्ट स्टोर हुआ। सौरभ पहले से था, अभी हमने रवि को स्टोर किया और फिर हमने राम को स्टोर किया। तो इस टेक्निक के माध्यम से आप जितना चाहे उतना कॉन्टैक्ट को स्टोर कर पाओगे। जैसे देखिए मैं अगला कॉन्टैक्ट राहुल के नाम से स्टोर कर देता हूँ ऐसे। राइट क्लिक कीजिए, इंस्पेक्ट में जाइए, एप्लीकेशन पे क्लिक कीजिए। देखिए जीरो वन टू यानी कि तीन कॉन्टैक्ट पहले से रह गया और अगला कॉन्टैक्ट इसमें ऐड हो गया राहुल के नाम से। तो ये सारा चीज़ अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो इसका मतलब जावास्क्रिप्ट अच्छी तरह से आप नहीं जानते हो, या तो चैनल से अच्छी तरह से जावास्क्रिप्ट पढ़िए या कंप्लीट एडवांस्ड एजुकेशन चाहते हैं तो वेबसाइट पे विजिट कीजिए, हमारे कोर्स के बारे में सारी जानकारी प्राप्त कीजिए। अगर premium स्टूडेंट के रिव्यू जानना चाहते हैं तो यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो आप WAP Institute कोर्स रिव्यू, ढेर सारे वीडियोज आपको देखने को मिल जाएंगे। या वीडियो के कमेंट बॉक्स को पढ़िए, वहाँ भी premium course के रिव्यू आपको देखने को मिलेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अगले पार्ट का वेट कीजिए। अगले पार्ट में हम इस एप्लीकेशन को कंप्लीट करेंगे और प्ले स्टोर पे अपलोड भी करेंगे। WAP Institute की वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।